सेवन का divisibility रूल, जैसे कोई संख्या अगर आप देखें तो उसे कैसे जानेंगे कि ये सात से विभाज्य है या नहीं है, ठीक है। यहां पर देखिए इसका रूल लिखा है जो सिंपल सा, किताबों से ही सब समझ में नहीं आता है, ये नियम तो किताबों में मिल जाएगा, कहीं मिल जाएगा, लेकिन समझाने का एक अलग चीज अपना महत्व होता है, तभी आप समझ पाएंगे। कहता है कि यदि कोई संख्या के इकाई अंक का दोगुना करके शेष बची हुई जो संख्या है उसमें से घटाया जाए और उसके बाद जो हमें प्राप्त हो, अगर वो संख्या सात से फुली डिवाइड है तो हम कह सकते हैं कि पूरी की पूरी संख्या सात से पूर्णतः विभाजित होगी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल देखिए इधर साइड में कैसे, जैसे यहां पर एक एग्जांपल दिया है, इसको देख लीजिए, बाकी मैं अभी आपको समझाता हूं। ये लिखा था सात सौ अट्ठानबे, क्या लिखा था? सात सौ अट्ठानबे। अब सात सौ अट्ठानबे का अंतिम अंक क्या है, सभी को दिख रहा है? देखो भाई क्या था, इसका अंतिम अंक आठ है। अगर आठ का आप दो गुना करो तो क्या होगा, आठ का दो गुना करोगे तो ये हो जाएगा कितना, सोलह। दो गुना करो भाई आठ का कितना हो जाएगा, सोलह। अब सोलह को शेष बची संख्या से घटाना है, यानी आठ को छोड़ करके जो शेष बच रहा है वो कितना है, सेवन नाइन तिरसठ, कितना आएगा, सिक्सटी थ्री। बताइए अब क्या सिक्सटी थ्री सात से फुली डिवाइड है? सात नौ तिरसठ, सेवन नाइन या सिक्सटी थ्री होता है ना, तो आप कह सकते हो कि सेवन से ये फुली डिवाइड है। सो हम पूरे दावे के साथ कह सकते हैं कि ये पूरी पूरी संख्या सात से डिवाइड होगी होगी। भाग करके दिखाऊं, भाग कर लोगे सभी ना? देखो बहुत आराम से हो जाएगा, आसानी से। टोटल नंबर है सेवन नाइन एट, दिख रहा है? ये सात से पूर्णतः विभाजित है, बिना भाग किए आप कह सकते हो। कितनी बार जाएगा, वन टाइम, सेवन वन जा सेवन, इनको सबट्रैक्ट करोगे कितना आएगा, जीरो, नाइन ऊपर से निकाला यहाँ पे लिखा, फिर सेवन वन जा सेवन, घटाया कितना आया दो, ऊपर से आठ उतारा तो सात चौक अट्ठाईस। कमेंट करके बताइए इसमें भागफल कितना आया, क्वोशिएंट कितना आया। मनीषा कुमारी कमेंट आ रहा है, आशीष, माही पंडित, शाहनाज परवीन, आशीष, सुमन, मीरा गुप्ता, आयुष पाल, शॉर्ट किचन वाली मैडम, आपका भी कमेंट आ रहा है। समझ में आया? नहीं, अभी पूरा नहीं आया, आएगा एक परसेंट तो आया ना, अभी नाइन्टी नाइन परसेंट बचा है, वो भी आएगा। देखिए ये संख्या सेवन से कंप्लीटली डिवाइड है या नहीं है, बहुत आराम से आप देख के कर सकते हो। लास्ट वाली संख्या को क्या करेंगे, दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, यही तो करना था ना, नौ दूना अठारह ना। आइए करते हैं, लास्ट वाली संख्या का दो गुना अठारह। अब ग्यारह और अठारह को घटाएंगे तो माइनस का सात आएगा। यहां सवाल ये नहीं कि माइनस आ रहा कि प्लस आ रहा, सवाल ये है कि जो आ रहा है वो सेवन से कंप्लीटली divisible होना चाहिए। तो अगर आप माइनस सेवन और इसको सेवन करेंगे, हम्म, सेवन तो ये डिवाइड हो जाएगा, माइनस वन आएगा ना। कुल मिला के आप कह सकते हो कि डिवाइड हो रहा है ये मोटा मोटा, है ना। अगर हो रहा है तो फिर इसका मतलब एक सौ उन्नीस सात से पूर्णतः विभाजित होगी। भाग देके देखिए, देके देखिए, मुझे बताइएगा। अंतिम अंक का दो गुना करना है। कुछ लोग कहेंगे कि किसी किसी संख्या में जब बड़ी सी संख्या रहेगी तब तो कोनो फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये प्रक्रिया आप एक से अधिक बार भी कर सकते हैं। इसके अलावा और भी इसका विभाज्यता नियम होता है, जैसे कोई संख्या अगर दो अंक रिपीट है लगातार तीन बार लिखी है, कोई संख्या तीन बार रिपीट है लगातार दो बार लिखी है, ऐसी स्थिति में सात ग्यारह तेरह इनका विभाज्यता नियम भी आगे बताऊंगा, अभी थोड़ा इसके ऊपर लेवल का है। ये एक, एक पहलू है, ये एक नियम है, बाकी और भी इसमें है कंडीशन जो और आसानी से आप समझ सकते हो। ठीक है, सभी साथी सेशन को लाइक करें, आपकी जिम्मेदारी है ये। अब देखिए पांच को छोड़ करके क्या बच रहा है बताइए, पांच को निकाल दें तो क्या बच रहा है, nine eight three. Nine eight three से आप क्या करेंगे, इसका जो डबल कर रहे हैं उसको घटाएंगे तो ये आएगा नाइन सेवन थ्री। अब ये नाइन सेवन थ्री से सेवन से डिवाइड है या नहीं है, ये बड़ा लग रहा है ना, गिनती बड़ी लग रही ना। ये प्रक्रिया दोबारा रिपीट कर दीजिए आप, दोबारा रिपीट करेंगे तो तीन दूना हो जाएगा छः, छः हो जाएगा ना। अगर छः को आप घटाओगे भाई साहब नाइन्टी सेवन से, क्योंकि तीन को रिपीट करोगे तो नाइन्टी सेवन बचेगा तीन को छोड़ के, इसमें से छः घटाओगे नाइन्टी वन आएगा ना, कितना आएगा नाइन्टी वन। अब बताओ नाइन्टी वन सेवन से डिवाइड है कि नहीं, तेरह सत्ते इक्यानवे होता है ना, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन। सो आप कह सकते हो कि nine eight three five seven से फुली डिवाइड है, है ना। हम्म, बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को, ठीक है। Nine eight three five seven से पूर्णतः विभाजित है, ये बिना भाग किए आप समझ सकते हो। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है भैया, अरे मतलब कंफ्यूजन, तो आप बता सकते हो। यहाँ पे देखो भाग करके दिखा देता हूँ। सेवन से आपको डिवाइड करना है ऐसे, सेवन वन जा सेवन, सब एक समझ में आता है, बस ऐसे देखा था, बस अच्छा लगा था इसलिए देखा था, आता है ना। सेवन वन जा सेवन, इसमें से सब्ट्रैक्ट किया कितना है दो, ऊपर से आठ उतारा तो सात चौक अट्ठाईस, ये हो गया खत्म। ऊपर से तीन उतारा, अब देखो भाई तीन का भाग जो है सेवन में, तीन का भाग नहीं सेवन का भाग तीन में नहीं जाएगा ना, अरे बहुत ज्यादा ऊपर हो जाता है यार ये तो, एक मिनट।
हाँ अब इसमें एक बार जाएगा तो ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन ये भाग ज़ीरो बार जा सकता है। सो आप इसे ऐसा कर सकते हो, ऊपर से फाइव उतारेंगे और सात पचे पैंतीस। अगर आपने इसे ज़ीरो नहीं बढ़ाया, एक सौ पैंतालीस लिख दिया तो सब गलत है, क्योंकि एक सौ पैंतालीस सत्तर या अट्ठानबे पैंतीस होगा नहीं, यानी ये डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब हमारा जो नियम जुगाड़ मैंने बताया, ट्रिक जो भी ये सही है। गीता वर्मा समझ में आ रहा है? हाँ, अरविंद समझ में आ रहा है? नाजिया सभी को आ रहा है तो एक बार हाँ बोले कमेंट में और लाइक करें फटाफट, आपकी भी जिम्मेदारी है, याद रखें। अब चलिए इसको देखिए, देख लिया, टाइम खत्म। आइए नेक्स्ट, आठ का विभाज्यता नियम, सात का विभाज्यता नियम सभी समझ गए? सेवन में ज्यादा एग्जाम्पल नहीं दिया था क्या? अच्छा आठ में काफी एग्जाम्पल दिया है, नौ का भी एग्जाम्पल है, दस का भी है, सात में ज्यादा एग्जाम्पल नहीं है। ठीक है, अभी बाद में दे दूंगा, अभी बताता हूँ, थोड़ा सब्र रखें। एट का डिविजिबिलिटी रूल इससे ज्यादा आसान है, इसमें तो कुछ करना भी पड़ता था, उसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ देखना है बस, देख के जान जाएंगे। कैसे? दी गई संख्या का लास्ट का आपको देखना है तीन अंक, इकाई, दहाई और सैकड़ा, यानी one tens and hundred place पर जो नंबर है, अगर उनसे बनने वाली नंबर एट से फुली डिवाइड है तो आप कह सकते हो कि पूरी पूरी संख्या आठ से पूर्णतः विभाजित है। ठीक है, समझिए मेरा मतलब, समझिए जनाब मैं कहना क्या चाहता हूं। वंस, टेंस, हंड्रेड, इकाई, दहाई, सैकड़ा, इन तीनों अंकों से मिलकर जो संख्या बन रही वो क्या है, कमेंट करिए। क्या बन रही? दिख तो रहा है ना, ये सिर्फ थोड़े कि अच्छा लग रहा है इसलिए देख रहे हैं, दिमाग भी लगा के पढ़िए। कमेंट करिए फटाफट मैं जो पूछूं। अभिषेक राजपूत, भूपेश चतुर्वेदी, प्रतीक्षा, हाँ कमेंट आ रहा है। तो 336 बन रहा है ना भैया। अब 336 आठ से पूर्णतः विभाजित है कि नहीं है? बहुत सिंपल है, आठ चौका बत्तीस बचेगा एक, हो जाएगा सोलह, और आठ दूना सोलह यानी बयालीस अट्ठे होता है तीन तीन छः होता है ना, आठ दूना सोलह, आठ चौक बत्तीस, एक तैंतीस। इसका मतलब हम कह सकते हैं पूरी पूरी संख्या आठ से पूर्णतः विभाजित है। कैलकुलेटर से भाग कर लो फटाफट, कर लो सभी फटाफट कैलकुलेटर से, देखो है ना। इसका मतलब क्या है, ये है डिवाइड। चलो भाई नेक्स्ट में आ जाओ। इकाई, दहाई, सैकड़ा, वन टेंस, हंड्रेड, इन तीनों प्लेस मिला करके क्या बन रहा है नंबर, कमेंट करके बताओ भाई। चलो।
अधिकांश बच्चे सेशन को लाइक नहीं करते हैं। मैं बार बार बोलूं तो भी शर्म लगती है, थोड़ा थोड़ा उम्र हो गई है ना। चलो देखो इधर एक सौ चौरासी, ये एट से डिवाइड है, बिल्कुल है जनाब। आठ दूना सोलह और बचता है एक, एक नहीं बचता दो बचता है, और आठ त्रिक चौबीस यानी तेईस अट्ठे होता है एक सौ चौरासी, सही है। तो आप कह सकते हो कि ये संख्या भी आठ से पूर्णतः विभाजित है। शॉर्ट किचन, आपका नाम क्या है? अपना नाम से कमेंट करें आप तो बोलने में अच्छा लगेगा, नहीं तो मैं सिर्फ किचन बोलूंगा। अंजलि राव, रिसु, अगला बढ़े। चलिए अब आ गए हम लोग मैदान में। बताइए, यदि दी गई फलानी संख्या फलाने से विभाजित है तो फिर बताओ ए का मान। फलानी फलाने का मतलब यहाँ ए है, समझ रहे हो कि नहीं? यूपी वाले जानते होंगे इसका मतलब क्या होता है। देखिए सर आपको पता ही नहीं, फलानी फलाने का मतलब पता ही नहीं। देखिए <coughs> ये पूरी पूरी नंबर है, ये आठ से पूर्णतः विभाजित है ऐसा कहा जा रहा है, तो आठ का मान क्या होगा? देखो भाई बहुत आसान है, बहुत सिंपल सा है। एक काम करिए, क्या पता है, लास्ट के जो तीन अंक से संख्या बन रही है यानी दो चार और ए, इसमें एक ही जगह पर एक एक गिनती रख के देखिए क्या फिट हो रहा है। कोई बताया नहीं मन? कमेंट का तरीका है, सिक्स में अगर ए सही है तो आप कमेंट में सिक्स ए लिखेंगे, सी सही है तो सिक्स सी, डी है तो सिक्स डी, ये तरीका है सही वाला। बाकी आपकी इच्छा, कुछ भी लिख दो, हमसे कहा मतलब हम पढ़वे न करेंगे। ठीक है, देखिए अगर तीन रखेंगे तो चौबीस और तीन यानी दो सौ तिरालीस बनेगा। दो सौ तिरालीस में आप भाग करोगे आठ का नहीं डिवाइड होगा। अगर सात रखेंगे एक ही जगह पर तो ये बनेगा दो चार और सैतालीस, ये भी आठ से डिवाइड नहीं क्योंकि आठ त्रिक चौबीस सिर्फ सात बच जाएगा। सीधा सीधा जवाब अगर मैं बोलूं एक शब्द में तो यही वाला है, सी वाला। बहुत अच्छा। महाबोधि बेगम, रामजीत यादव, प्रतीक्षा रिचारिया, सतीश जोशी, बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। चलिए सेवन नंबर में आ जाओ फटाफट। यदि दी गई है फलानी संख्या आठ से डिवाइड है तो फिर ए का मान बताइए। हम्म, तेज बोलिए।
डिस्टर्ब ना करिए, यहाँ जो बैठे हैं नहीं भगा देंगे हम, तुरंत दरवाज़ा बंद कर लेंगे, समझ लो। Don't disturb. चलिए देखिए, तो इसमें देखिए लास्ट वाले हमें तीन अंक से मतलब होता है, जहाँ तक हमने अभी पढ़ा है जो जुगाड़ नियम ट्रिक, तो बीच में कोनो भी संख्या कुछ भी हो जाए हमसे क्या फर्क पड़ता है, हाँ? समझ रहे हो ना? तो इसमें कुछ भी हो सकता है, ए का मान आप कुछ भी रख सकते हो, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें मतलब तो पीछे वाले से है ना, आगे वाले से कोनो मतलब है नहीं रहा चाहे जाए। ठीक है, तो इसमें कुछ भी हो सकता है। आइए आठ नंबर में आइए जनाब। आठ नंबर में ज़्यादा प्रैक्टिस बाद में करेंगे। देखिए लाल पीला मैंने लिखा है नाइन का divisibility रूल, बताइए जवाब दीजिए। तीन का विभाज्यता नियम जैसे होता सेम नौ का भी होता है। ये दोनों भाई भाई हैं, चोर चोर मौसेरे भाई। Divisibility रूल बाई नाइन, यदि कोई नंबर जिनके अंकों का सम यानी योग नाइन से फुली डिवाइड है तो वो नंबर भी नाइन से डिवाइड होती है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल इनको देखिए, इनके अंकों का योगफल करके मुझे बताओ कोई कितना आएगा। सबको जोड़िए एक में, बताइए कितना आएगा। ये डिवाइड है या नहीं, हाँ या ना बताओ बस, आठ में हाँ या ना। देखिए जोड़ते हैं, पहले सिखाते हैं फिर क्वेश्चन पे चलते हैं। सात छः तीन, सात छः तेरह, तीन सोलह, एक सत्रह, उन्नीस, एक बीस, दो बाईस, पाँच सत्ताईस, कितना आएगा भैया? Twenty seven. Twenty seven is fully divided by nine. हम कह सकते हैं कि पहली संख्या आठ से डिवाइड है, सॉरी नौ से, नौ से। इनको जोड़िए, वैसे जोड़ ले का फालतू लिखें, नौ आठ सत्रह तीन बीस छः छब्बीस, छब्बीस में दस जोड़ेंगे छत्तीस, छत्तीस नाइन से पूर्णतः विभाजित है। So you can say this number will be divisible by nine. अंग्रेजी सही है हमारा भैया, क्या ऐसा हिंदी में अच्छा लागत है। जो बच्चे कम समय में जल्दी से जल्दी सीखना चाहते हैं वो PVRstudy ऐप डाउनलोड करके इनरोल कर सकते हैं। अभी इसमें ऑफर भी आपको मिल रहा है वर्तमान में, डायरेक्ट हमसे डाउट पूछने की सुविधा मिलेगी, कम समय में पूरा कोर्स सीख पाएंगे, एक गाइड किया जाएगा आपको। बाकी यूट्यूब पर तो अनलिमिटेड चीज़ें हैं, चाहे तो पढ़ाई करो, चाहे कॉमेडी देखो, चाहे अक्षरा को देखो, चाहे खेसारी को देखो, चाहे पवन को देखो, चाहे और जुबिन को देखो, भाई किसी को देखो। आइए आगे बढ़ते हैं, दस नंबर सवाल बताइए।
बताइए, अगर ये दी गई संख्या नाइन से फुली डिवाइड है तो ए का मान क्या होगा? जवाब दीजिए, जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। <clears throat> चलो भाई फास्ट। काय को हाइड कर दिया भाई? हाँ, महाबोधि बेगम को काय हाइड कर दिया? सीखो ना सर, रहने दो प्लीज, ना करो कुछ, अब नहीं होगा। नहीं, एक मिनट रुकिएगा, इनको बताता हूँ। आगे चलें, चलिए ठीक है। उसमें यार सच में सब डिस्टर्ब कर दिए इनको, मैं क्या ही बताऊं। चलिए आगे, <clears throat> दी गई संख्या नाइन से पूर्णतः विभाज्य है तो ए का मान क्या होगा? बहुत आसान है, इनका अंकों का योगफल करिए, जोड़िए कितना होगा? नौ पाँच चौदह, छः बीस, दो बाईस, बाईस चार छब्बीस, कितना होगा? छब्बीस। अब ये बताओ छब्बीस में हम क्या जोड़ दें कि जो संख्या बने वो नाइन से फुली डिवाइड हो जाए? तो भाई साहब छब्बीस में अगर एक जोड़ें तो सत्ताईस हो जाएगा, अगर छब्बीस में जीरो जोड़ें तो छब्बीस ही रहेगा, तब तो काम नहीं बनेगा, इसका मतलब गलत है। छब्बीस में एक जोड़ें तब तो ठीक है, चार जोड़ेंगे तो तीस हो जाएगा, सात जोड़ेंगे तो तैंतीस हो जाएगा, यानी बी वाला सही है। ग्यारह नंबर में जवाब दीजिए। ग्यारह में जिनको लग रहा है तीन सही है वो ग्यारह ए बी लिखेंगे, जिनको लग रहा है कि सी सही है वो ग्यारह सी लिखेंगे। फटाफट कमेंट करिए जल्दी जल्दी। चलिए कुसुम कुमारी समझ में आ रहा है? अभिषेक बहुत अच्छा। ग्यारह का सबसे पहला जवाब कौन दिया है भाई? दो मुक्का, चांदनी राजपूत, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए ग्यारह से विभाजित है जो संख्या, <coughs> मैं ग्यारह से नहीं नौ से, <coughs> पाँच एक छः तीन, नौ एक दस, पाँच पंद्रह, दो सत्रह, एक अठारह, आठ अठारह दो बीस, छः छब्बीस, छब्बीस में क्या जोड़े भाई? छब्बीस है तो हो रहा है, ग्यारह में क्या हो रहा है? छब्बीस हो रहा है, देखो फिर से पच्चीस हो रहा है। छः तीन नौ एक दस पाँच पंद्रह दो सत्रह एक अठारह, अठारह दो बीस छः छब्बीस है तो हो रहा है। छब्बीस में कितना जोड़ें कि जो आए वो तीन से डिवाइड हो? एक और नहीं सही मुझे लग रहा है क्या?
नौ तिरिक सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, या तो सत्ताईस बने या तो छत्तीस बने। और छब्बीस में दो जोड़ेंगे अट्ठाईस, तीन जोड़ेंगे उनतीस, पाँच जोड़ेंगे तो बत्तीस। नहीं होगा, इसमें कोई नहीं होगा, इसमें कोई नहीं होगा। देखो सब तुक्का मार रहे हैं कैसे, जैसे वो बचपन में पढ़े नहीं थे, सुने थे, मैना उड़, तोता उड़, कबूतर उड़, हाथी उड़, तो वैसे उड़ा रहे हैं सब। हाँ? मतलब इनको लग रहा है कि अगर दसवां में बी सही था, सी सही था, तो ग्यारह में ये सही हो जाएगा। अरे गधा है, में कौनो सही नहीं है, ये क्वेश्चन में ऑप्शन गलत है, मतलब कोई सही नहीं। कुछ सिस्टम से चलो भाई, ठीक है। तो इसमें कोई नहीं सही है, इसमें वन हो सकता है, हम्म, सत्ताईस बनेगा, और छब्बीस को छत्तीस बनाने के लिए दस जोड़ना पड़ेगा। या तो वन हो सकता है या तो इसमें दस भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये दोनों ऑप्शन सही हो सकते हैं, लेकिन हम दोनों का करेंगे बस। ठीक है, चलें आगे। तो आप कह सकते हो सी वाला। तो भाई अंजाद अंजाद की मत उड़ाओ, चलो आइए बारह नंबर क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। रिक्वेस्ट है कि कोई फोन ना करे। निकुंज जी एक कॉल कर रहे हैं रात में, देखिए कोई टेलीकॉलिंग वाले हाँ, साथी हमारे पास उपलब्ध नहीं होते हैं तो दिन में बात करते हैं। ग्यारह बजे के बाद आप कॉल करोगे तो हो सकता है हम ही पिक कर लें, लेकिन निवेदन है कि अभी क्लास के टाइम पे ना करें। आ, रूबी देवी, अरविंद, बहुत अच्छा, हजरत, ठीक है। दस का विभाज्यता नियम बहुत आसान होता है, मतलब इतना आसान होता है कि जैसे बना बनाया पकवान तुम्हारे मुंह में रख दिया जाए और अंदर जाने में कितनी मतलब मेहनत नहीं करनी पड़ती ना, गटक लेते हैं, वैसे ही उतना आसान है। इससे ज़्यादा आसान भी कुछ होता है कहाँ? हाँ, दूसरे की चुंगली करना। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको देखना है कि दी गई संख्या का लास्ट अंक सिर्फ जीरो रहना चाहिए, बस। सुनना, अगर ऐसा है तो दी गई संख्या दस से फुली डिवाइड होगी, अन्यथा कुछ भी हो जाए कोनो मतलब नहीं है, कभी भी डिवाइड नहीं होगी। ठीक है, लास्ट में जीरो रहना चाहिए। ये बताइए इसमें कौन सी संख्या दस से फुली डिवाइड है फिर? हम्म, चेंज कर दूं फिर कुछ? नौ, इसको सात, इसको पांच, अब बताओ फिर कौन सा होगा बारह में? शिवम, राजकमल कुमार बताइए, सौरभ, बहुत अच्छा। अब ये ए वाला ऑप्शन सही हो गया, पहले आल था, जब मैंने चेंज किया तब ये ए वाला हो गया। आइए ग्यारह का विभाज्यता नियम में थोड़ा सा दिमाग ज्यादा लगाना है, मतलब खोपड़ी का प्रयोग करना है भाई।
तेरह नंबर में कौन बताएगा? गंदा सा लिखा है, क्या बताओगे इसमें? पहले समझो इसको। <clears throat> पहले समझिए, फिर क्वेश्चन दिखाऊँगा अभी आगे। एक चीज ध्यान रहे, अभी सात का विभाज्यता नियम का कुछ एडवांस लेवल भी दिखाऊँगा, थोड़ा सा और अच्छा। अभी तो एकदम बेसिक वाला दिखाया हूँ, ठीक है। सब्र रखना, इंतजार करना, कोई क्लास छोड़ के नहीं जाएगा। अगर सीखना है तो, बाकी ऐसे ट्राई मारना है तो यूट्यूब बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, देखते रहो, जिंदगी ऐसे कट जाती है। यदि किसी संख्या के सम स्थानों के अंकों का योगफल विषम स्थानों के अंकों के योगफल का क्या होता है? सम, यानी सम स्थान और विषम स्थान दोनों को जोड़ा जाता है, ठीक है। जोड़ने के बाद उनको घटाने पर या तो जीरो आ जाए, शून्य आ जाए, यानी दोनों बराबर आ जाए, सम स्थान के अंकों का योग और विषम स्थान के अंकों का योगफल बराबर आ जाए, एक सेम गिनती आ जाए, और या फिर उनको घटाएँ तो कोई ऐसी संख्या आए जो 11 से पूर्णतः विभाजित हो। अगर ये कंडीशन हो रही तो दी गई संख्या 11 से पूरी तरह से विभाजित होगी। ये बेसिक वाला नियम है, बहुत बेसिक वाला, ये थोड़ा लंबा भी होता है। इसके अलावा इनका और भी कुछ जुगाड़ है, वो भी बताऊँगा बाद में, पहले भी देखिए। जैसे इसमें फाइनल अभी आपको समझाने के लिए इतना लिखा गया, ये यहाँ पे समझना थोड़ा सा, ये वन है, वन सम विषम सभी जानते हो कि नहीं? ऐसी संख्या जिनके लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ होता है वो सम कहलाती है, पता है? जीरो दो चार छः आठ जिस संख्या के लास्ट का अंक होता है वो सम संख्या होती है। विषम संख्या जानते हो? तो भाई लोग जाना था ना पक्का? ऐसी संख्या जिसका अंतिम अंक one three five seven nine, इनमें से कुछ भी है या सब हो जाए इकट्ठा तब वो कोई दिक्कत नहीं, वो क्या होता है? विषम होता है। तो इनकी काउंटिंग की गई, जरा देखना, एक दो तीन चार पाँच, लेकिन गिनते किधर से हैं भाई? जो सम है वो इधर से गिनोगे तब भी सम पे जाएगा, उधर से गिनोगे तब भी सम पे जाएगा, ऐसा है कि नहीं? हर जगह संभव नहीं है। अगर दी गई संख्याएँ छः हैं तो इधर से गिनोगे तो छठवीं संख्या क्या होगी? सम होगी, उधर से गिनोगे तो विषम हो जाएगी, है ना? लेकिन बात लगभग एक बनेगी। चलिए इसको देखते हैं फिलहाल। तो जोड़िए इनको सम विषम वाला। आइए इसको समझना है, मैंने कहा समझोगे दिमाग से तब आएगा। तो पांच क्या है? विषम संख्या है। तीन क्या है? विषम संख्या है। एक क्या है? विषम संख्या है। तो पहले विषम संख्या के अंकों का योगफल करिए। पांच की जगह पे क्या है? छह है, इधर से आइए। एक की जगह पे क्या आठ, तीन की जगह पे क्या है चार, और पांच की जगह पे क्या है, मतलब पांचवें नंबर पे क्या है छह। इनको जोड़ा अठारह आया। ये विषम संख्या के जो मतलब विषम स्थान पर जो है उनके अंकों का योगफल कितना अठारह। अब सम वाले पे आ जाओ, सम वाले पे ये गंदा लग रहा होगा ना, चलो सम वाले पे आ जाओ, बताता हूं।
सम वाले में क्या है? दो, चार। तो दो के स्थान पे क्या है? छः चार के स्थान पे क्या है? एक। बराबर कितना आया? सात। ये क्या आया? सम। सम स्थान वाला। अब साथियों, इन दोनों का अंतर करेंगे, मीन्स घटाएँगे, ठीक है? तो इसमें अठारह आया था, इसमें सात आया है, अठारह को सात में घटाइए, कितना आएगा? ग्यारह। ग्यारह सात से पूर्णता विभाजित है या नहीं? बताइए। ग्यारह, सॉरी, ग्यारह ग्यारह से ही देखना यार, ग्यारह का ही पढ़ रहे हैं। ग्यारह ग्यारह से फुली डिवाइड है ना? तो आप कह सकते हो ये नंबर जो है पूरा पूरा ग्यारह से डिवाइड होगा। होगा या नहीं होगा, चलो भाग करके दिखाता हूँ। ये तो मैंने एक नियम बताया। अब पता नहीं ये नियम फेल ना हो जाए, इसलिए इसको चेक कर लेते हैं। छियासी हज़ार चार सौ सोलह, छियासी हज़ार चार सौ सोलह, इसको क्या करना है? भाग करना है। आइए चेक करते हैं। आइए, डाउट का क्लियर। आठ बार तो जाएगा नहीं। सोलह में से सात गया नौ ना। हम्म ऊपर से चार लिखिए। आठ बार जाएगा, घटाएँगे छः आएगा, पाँच बार जाएगा, छः आएगा, तो ग्यारह छः के छाछठ। बताओ हुआ कि नहीं? यानी नियम ट्रिक जो बताया सही है ना, ग्यारह फिर डिवाइड है, तो you can say आप कह सकते हो कि अठहत्तर छप्पन का गुणा करने पर ये छियासी चार सौ सोलह आता है, यानी भागफल आया सात हजार आठ सौ छप्पन। तो अगर ये सही है तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आ जाओ, फटाफट बता दो कौन सही है। भूपेश चतुर्वेदी, शिवम, रूबी, किक्को इनका नाम है, किको, कुमार घींचा, राजकुमार घींचा इनका नाम है ये भैया, और कुछ मत समझना। चलिए आगे बढ़ते हैं, हो गई इनकी कहानी खत्म। ए भाई मैं क्वेश्चन हो मिट गया यार। आइए फोर्टीन नंबर जवाब दीजिए, फोर्टीन ए, फोर्टीन बी या फोर्टीन सी, क्या कह रहे हो आप लोग? जिनको लगता है कि ये वाला सही है वो सी लिखेंगे, जिनको लगता है कि बी वाला सही है वो क्या लिखेंगे, उधर वाला जिनको लगता सही है वो कमेंट में ये लिखेंगे बस। कह रहा है कौन सी संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है, जवाब दीजिए। आगे बढ़े, बढ़िया है, कौन सा सही है?
बी वाला सही है ना? बहुत अच्छा, वेरी गुड। कौन सा सही है? बी वाला सही है। करके देखना फिर मुझे बताना कौन सा सही है बच्चों, बी वाला। ठीक है, आगे बढ़े, किसी को कोई डाउट नहीं ना? ठीक है, आइए करके देख लीजिए एक बार, दिखाऊं क्या? आओ देखते हैं, पहले नहीं कहेंगे इसे हवा हम बता दे रहे हैं, भड़काऊ बन गए। सम विषम स्थान के अंकों का योगफल पहले देखिए, काउंटिंग करिए इनका, काउंटिंग कर लिया? इधर से करेंगे तब भी वही बात बनेगी, कोनो मतलब नहीं, सब चेंज हो जाएंगे बस। चलो देखो, तो भाई साहब जितने विषम स्थान है उनको जोड़ो पहले। आ, मैं एक काम करता हूं, विषम वाले को मैंने घेर दिया, इसका मान क्या है विषम वाले की जगह जीरो, तीन की जगह पे तीन है, पांच की जगह पे नौ है, बस इनको जोड़ो, नौ तीन बारह। ये कौन सा आया? विषम स्थान। सम स्थान जोड़ डालो भैया, पहला दो क्या है सम संख्या, इसकी जगह क्या है दो, चार की जगह क्या है तीन, छह की जगह क्या है सात, तीन दो पांच सात बारह, कितना आया बारह। अब बताओ ये सम स्थान का भी योगफल बारह आया, विषम का भी बारह आया, तो बारह का बारह में से बारह करेंगे तो क्या आएगा भाई? जीरो आएगा ना। और जीरो क्या है? ग्यारह से फुली डिवाइड है ना, जीरो जो है सभी संख्या पे डिवाइड होती है, लेकिन यही धोखा हो जाता है, जीरो से कोई डिवाइड नहीं होता है। इसीलिए कहते हैं ना, अगर आप हर किसी के लिए उपलब्ध होंगे तो आपके लिए कोई नहीं उपलब्ध होगा। तो ग्यारह से आप अगर, सॉरी जीरो में अगर आप किसी भी संख्या का भाग करोगे तो कोई भी संख्या जीरो को डिवाइड कर सकती है, लेकिन जीरो से कोई संख्या डिवाइड नहीं होती है। ऐसे समझो कि जीरो में अगर हम किसी का संख्या का भाग करें तो जीरो आएगा, जीरो में किसी भी संख्या का भाग करो जीरो आएगा, लेकिन अगर जीरो से वन में भी भाग करें तो कभी नहीं डिवाइड होता है, मतलब फुल डिवाइड नहीं होता है, अनलिमिटेड हो जाता है, अनंत। अगले सवाल पे आगे बढ़ें, चलिए बताइए पंद्रह नंबर में निम्नलिखित में से कौन सी संख्या, ये भैया बताओ कौन सी संख्या डिवाइड है? पंद्रह में जवाब दीजिए, पंद्रह ए, पंद्रह बी या पंद्रह सी, क्या कहते हो? अंजलि राव।
दिल तक वाले है, सबके लिए है। बेसिक है ना, बेसिक सबके लिए है। ये सब्जी में आलू जैसे रोल निभाती है, बस ये गणित पता है ना, जैसे आलू जानते हो हर किसी सब्जी में यूज होती है अधिकांश में, आलू भिंडी, आलू बैंगन, आलू टमाटर, आलू गोभी, आलू मिर्च, बहुत कुछ ना। तो वैसे बेसिक मैथ ना, TET, C TET, super TET, DElEd, UPSC, NET, NEET, JEE, कुछ भी कर रहे हो तुम, कोई बिजनेस धंधा करते हो उसमें भी आपको इतना तो बेसिक आना ही चाहिए जितना पढ़ाते हैं। तो सबके लिए है, ये मत सोचना किसके लिए नहीं है। पंद्रह नंबर का सबसे पहले अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है रामजीत, दूसरे पर अरविंद है, तीसरे पर गीता। चलिए पंद्रह नंबर का सही जवाब जहां तक मुझे लग रहा है ए वाला सही है। कौन सा है? ए वाला सही है। कोनो दिक्कत नहीं किसी को? सोलह नंबर में आ जाओ। सोलह नंबर का जवाब दीजिए फटाफट। अगर ए सही है तो सोलह ए, बी सही है तो सोलह बी, ऐसे कमेंट करिए। टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है, ओवर हो रहा है। छोटू, शिवम राजपूत, बहुत अच्छा। सोलह नंबर का जवाब कोई दिया? छोटू आप सोचो एकदम छोटू हो। कहा कि ऑप्शन नंबर इंक्लूड करो, लेकिन नहीं, काहे सुनेंगे हमारा, सुनते तो हम अपने बाप की भी नहीं है, तो तुम्हारा काहे सुने। चलो क्या आएगा? जीरो। इसमें क्या होगा? जीरो। ये सवाल थोड़ा सा अलग है। क्या कहता है कि इसमें यदि यक्स गायब हो गया तो यक्स का मान बताओ क्या होगा। बता दूं क्या इसको? बता दूं, एक बता ही देता हूं। देखो एक्चुअली बात ये है भैया, इसमें यक्स है ना, इसमें वन है। अगर हम सम स्थान गिने इनको, वन टू थ्री, ए उल्टा होएगा रे दादा, टू थ्री फोर सिक्स ना। चलो विषम स्थान ले लेते हैं, पहले हम घेर लेते हैं। वन की जगह पे वन है, थ्री की जगह पे क्या है, फाइव है, फाइव की जगह पे थ्री है, नौ हो गया। ये विषम वाला है, याद रखना। सम स्थान के अंकों का योग करो भाई, छः तीन एंड यक्स, ठीक है। तो छः तीन नौ प्लस यक्स। अब देखो नौ प्लस यक्स आया, ये आया नौ। अब नौ में हम क्या जोड़ दें कि जो संख्या आए इसमें नौ में, ऐसा क्या जोड़ दें कि जो संख्या आए वो इसमें से घटाएं, तो या तो जीरो आ जाए और या फिर ऐसी संख्या बन जाए जो ग्यारह के पहाड़ा में आए, ऐसा कह सकते हो देसी भाषा में।
गणित की भाषा में कि जो संख्या है वो ग्यारह से पूर्णतः विभाजित हो, यानी ग्यारह का गुणज हो, ये भी कह सकते हो, ठीक है, ग्यारह का मल्टीपल हो। तो अगर इसमें हम ऑप्शन देखें साथियों, सतवा सात जोड़ देंगे सोलह हो जाएगा, सोलह में से नौ घटाओगे कितना होगा, सात हो जाएगा, कोनो मतलब नहीं निकलेगा। तीन जोड़ देंगे तो बारह हो जाएगा, बारह में से नौ घटाओगे तीन आएगा, तीन ग्यारह से कभी डिवाइड नहीं होगा, कोनो रिलेशन नहीं इनका दूर दूर तक। तो यही एक बच रहा जीरो, क्या होगा जीरो ना, ठीक है, कौन सा होगा जीरो ना। अगर नाइन में हम जीरो जोड़ दें तो कोनो फर्क नहीं पड़ता है, ये क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ता। कहते हैं अपना अस्तित्व जिंदगी में जीरो रखिए, शून्य रखिए, जिससे आप में से कोई कुछ घटा ना पाए, आपका कोई कुछ ले ना पाए, लेकिन जिसके साथ खड़े हो जाएं उसका मान दस गुना बढ़ जाए। सही बता रहा हूं, जिसके साथ खड़ा हो जाए जीरो, दस गुना मान बढ़ जाता है। ये सात है ना, इसके साथ जीरो खड़ा हो गया, देखो सत्तर हो गया, दस गुना बढ़ गया ना। एक शून्य और खड़ा हो गया तो कितना हो गया, सात सौ, फिर दस गुना बढ़ गया। तो जीरो जिसके साथ खड़ा हो जाता है उसके मान दस गुना बढ़ जाते हैं। कहानी खत्म। चलें आगे बढ़े। सत्रह नंबर जवाब दीजिए, सत्रह नंबर। चलें आगे। विशाल पासवान, शिवम, छोटू, विशाल, अंजलि, चुंकी, ज्योति, सभी का सही है। चलो बहुत अच्छा, very good very good very good. सत्रह में अगर ए सही है तो कमेंट में सत्रह ए, बी सही है तो सत्रह बी, सी सही है तो सत्रह सी। बताओ।